कैसे आप लोग? उम्मीद करते हैं कि अच्छे होंगे दोस्तों। देखिए ये Ssc Gd 2021 के जो कि फाइनल मेरिट का इंतजार कर रहे हैं, तो जो पचासी हज़ार मेडिकल फिट कैंडिडेट हैं मेरिट में आएगा नाम। जी हाँ दोस्तों, होगी खुशखबरी, इसमें हम लाइव दिखाएंगे। न्यूज़ वाले भी आ गए हैं साथ, रणवीर सर के ने कर दिखाया। जी हाँ दोस्तों, ये सब जो कर रहे हैं वो रणवीर सर का पूरा श्रेय जाएगा और आप लोग का सपोर्ट है सभी Ssc Gd वाले कैंडिडेट का। तो 20 January 2021 ड्रीम डे। जी हाँ दोस्तों, 20 January 2021 जो डेट है वो एक स्वप्न का डेट है। तो आइए इसमें बताते हैं कि क्या सुराग मिला है न्यूज़ वालों से कि पचासी हज़ार मेडिकल फिट कैंडिडेट हैं और सभी को मेडिक ये ज्वाइनिंग यानी कि नियुक्ति पत्र दिया जाएगा, नहीं तो क्या होने वाला है देखिए हम आपको बताते हैं। तो आइए वीडियो को स्टार्ट करते हैं। अगर इससे पहले छोटा सा एक रिक्वेस्ट है कि नए हैं तो सब्सक्राइब कर लें और बेल आइकन को प्रेस कर लें दोस्तों। तो आइए देखते हैं क्या है। तो दोस्तों देखिए, ये अमर उजाला की प्रकाशित खबर है। जी हाँ दोस्तों, अमर उजाला की प्रकाशित खबर है, हम आपको दिखा रहे हैं। देखिए ये जो न्यूज़ है C A P F recruitment S S C G D, ठीक है, C A P F recruitment S S C G D के लिए न्यूज़ है। देखिए इसमें क्या है, सी ए पी एफ भर्ती के लिए Ssc Gd का रिजल्ट निकलने का काउंटडाउन शुरू। जी हाँ दोस्तों, यानी कि काउंटडाउन का मतलब होता है कि 10 दिन है, 9 दिन है, 8 दिन है, 7 दिन है, 5 दिन है, ऐसे। पीएम से लगाई ये गुहार, पीएम से क्या लगाया गया है गुहार। और ये देखिए जितेंद्र भारद्वाज, नई दिल्ली, 12 January को प्रकाशित खबर हुई है पाँच बज के चौबीस मिनट पर, ठीक है। देखिए ये, ये हम आपको बता दें क्या है। देखिए शुरू से हम आपको पढ़ के समझा देते हैं क्या लिखा है। स्टाफ सिलेक्शन कमीशन यानी एसएससी के माध्यम से केंद्रीय अर्धसैनिक बलों में 60,210 पदों के लिए 2018 में शुरू हुई भर्ती प्रक्रिया का रिजल्ट अब निकलने जा रहा है। जी हाँ दोस्तों, उस समय कितना था, 60,210, जो कि एडिशनल वालों को मिलाकर के भी तो 2018 में ही शुरू हुई थी, उसका प्रक्रिया का रिजल्ट निकलने जा रहा है। चौथे वर्ष में शुरू हुए रिजल्ट के काउंटडाउन को लेकर, जी हाँ दोस्तों, लगभग ये चौथे वर्ष के काउंटडाउन को <clears throat> लेकर आवेदकों में खासा जोश है। उसके बाद से अगर बता दें कि लेकिन मगर उनमें से अनेक आवेदक परेशान भी हैं। जी हाँ दोस्तों, वजह इस भर्ती के पचासी हज़ार आवेदकों को मेडिकल फिट में पास कर दिया गया है। जी हाँ दोस्तों, पचासी हज़ार जो आवेदक थे वो स्पष्ट यहाँ पर लिख दिया गया कि मेडिकल में पास हुए हैं। अब देखिए आगे क्या लिखा है इसमें, एक मिनट इसको हम बताते हैं आपको कि आगे में क्या लिखा है। यानी कि इतने आवेदक केंद्रीय अर्धसैनिक बलों में भर्ती होने के तमाम मापदंड पूरे कर चुके हैं, पचासी हज़ार लोग, ठीक है। आवेदकों का पूरा कहना है कि इस परीक्षा का रिजल्ट चौथे साल में आ रहा है, इसके चलते बहुत से आवेदक के अन्य मौके निकल गए हैं। जी हाँ दोस्तों, अन्य जो मौके हैं वो निकल गए हैं। इनमें होने अब प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी और केंद्रीय मंत्री गृह मंत्री अमित शाह से गुहार लगाई है कि मेडिकल फिट सभी आवेदक को नियुक्ति पत्र दिया जाए। आवेदकों ने इसके लिए सोशल मीडिया पर भी अभियान शुरू कर दिया है। जी हाँ दोस्तों, सोशल मीडिया पर भी देखिए ये क्या है कि 9 January को Ssc Gd 2018 के आवेदकों ने पच्चीस हज़ार अतिरिक्त पद बढ़ाने के लिए सोशल मीडिया पर एक दिवसीय अभियान चलाया था। इसमें करीब 2 लाख आवेदकों ने भाग लिया।
चूँकि अब एसएससी ने 20 January को फाइनल रिजल्ट जारी करने की घोषणा कर रही है, इसलिए आवेदक सोशल मीडिया के जरिए पीएम मोदी और गृह मंत्री अमित शाह तक अपनी बात पहुंचा रहे हैं। आवेदक का कहना है कि यह भर्ती उनके लिए अंतिम चांस है। बहुत से युवा ऐसे हैं जिनके पास बहुत दूसरा मौका ही नहीं है, क्योंकि उनकी आयु सीमा निकल चुकी है। अगर इस स्थिति में देखिए क्या लिखा है कि अगर इस स्थिति में केंद्र सरकार मौजूदा पद में ही पच्चीस हज़ार नए पद सृजित कर देती है तो मेडिकल फिट पास आवेदकों की नौकरी मिल सकती है। खास बात यह है कि केंद्रीय सुरक्षा बलों में इस समय एक लाख से ज़्यादा पद खाली पड़े हैं। जी हाँ दोस्तों, हम आपको बता दें कि जब एक लाख से पद अधिक खाली पड़े हैं तो इनको लेने में क्या दिक्कत है। देखिए, कॉन confederation of ex paramilitary force welfare association के महासचिव रणबीर सिंह कहते हैं कि सरकार अगर पच्चीस हज़ार अतिरिक्त सीटें बढ़ा देती हैं तो सभी मेडिकल पास युवाओं को रोजगार मिल जाएगा। हजारों घरों में एक नई रोशनी व ऊर्जा का संचार होगा। प्रधानमंत्री मोदी अक्सर युवाओं को रोजगार देने की बात करते हैं। इसके तहत वे Ssc Gd भर्ती के सभी मेडिकल पास युवाओं को नियुक्ति पत्र जारी करने के लिए संबंधित विभागों को आदेश जारी कर सकते हैं। नहीं तो देखिए क्या होगा। रणबीर सिंह ने केंद्र सरकार को चेताते हुए कहा कि अगर सभी मेडिकल फिट युवाओं को नियुक्ति नहीं दी जाती है तो उनकी कई वर्षों की मेहनत बेकार चली जाएगी। इस भर्ती के फाइनल रिजल्ट में सभी मेडिकल पास आवेदकों का नाम शामिल नहीं होता है तो हजारों युवा चौदह फरवरी, जी हाँ दोस्तों, आने वाली चौदह फरवरी को जंतर मंतर पर अनिश्चित काल धरना प्रदर्शन करेंगे। जी हाँ दोस्तों, अगर नहीं नाम आएगी तो अनिश्चित काल तक धरना प्रदर्शन होगा। कब तक? जबकि ये सरकार मांगे पूरी नहीं कर लेगी। ये भी सही बात है। तो ये सब हुआ है और हो रहा है जो भी, और अमर उजाला में जो भी प्रकाशित हुआ वो रणबीर सर के चलते हुआ है। जी हाँ दोस्तों, रणबीर सर के चलते, ये देखिए रणबीर सर ने केंद्र सरकार को चेताते हुए ये चेतावनी दे दी है दोस्तों। तो फिर मिलेंगे आगे की वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद दोस्त, बेस्ट ऑफ लक। ये इन्फॉर्मेशन से आपको संतुष्ट हो गए हों, कमेंट जरूर करिएगा दोस्तों।